Thyroid एक ऐसी समस्या जिससे औरतें आदमियों के मुकाबले कहीं ज़्यादा ग्रस्त होती हैं। जब Thyroid हार्मोन इम्बैलेंस होने लगता है तो कई तरह के Thyroid हमें हो जाते हैं जो आगे चल के कई और परेशानियों का सबब बनते हैं। आज कॉल फॉर केयर में हमारे साथ हैं Doctor Rakhi Mehra. Doctor Rakhi, स्वागत है आपका।
ओम नमो धन्वंतराय। जी हाँ, यदि देखा जाए तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे और एनवायरनमेंट बनता है हमसे, हमारी सराउंडिंग से, हमारे एटीट्यूड से, हमारे बिहेवियर से। येस ऑफ कोर्स, यदि हम ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं कि जो खुद के लिए भी स्ट्रेसफुल हो और दूसरों के लिए भी, शायद अपने बिहेवियर की वजह से या फिर दूसरों की बुराई करने की वजह से या दूसरों के प्रति नकारात्मक दृष्टिकोण रखने से, तो कहीं ना कहीं ये स्ट्रेस डिफरेंट डिफरेंट हमें हार्मोनल डिजीजेस भी दे सकता है। और उसमें एक है Thyroid का जो नॉर्मल ग्लैंड का जो फंक्शन है वो हैम्पर हो जाए, या तो over एक्टिव हो जाए या फिर अंडर एक्टिव हो जाए, तो ये दोनों ही समस्याएँ हो सकती हैं। और जी हाँ, बिल्कुल ठीक कहा शैलजा आपने कि ये स्त्रियों में ज़्यादा होती है, क्योंकि स्त्रियाँ जो हैं, फीमेल हैं, वो मल्टी डायमेंशनल वर्क करती हैं और lots of loads of pressure, अगर हम कहें कि हर तरह से डोमेस्टिक है, यदि वो वर्क फील्ड में काम करती हैं या बाहर काम करती हैं तो उसका स्ट्रेस टोटल मिला करके समहाउ उनकी आहार निद्रा ब्रह्मचर्य।
जी। जी।
आयुर्वेद कहता है यदि डाइट ठीक है, समय पे है, ठीक ठीक मतलब संपोषित है, यानी जितने माइक्रोन्यूट्रिएंट हैं वो भी हैं उसमें, साथ में नींद प्रॉपर आती है और ब्रह्मचर्य यानी कि डिसिप्लिन अगर लाइफ में है कि उठने का समय फिक्स है, रात में सोने का, खाने का, सबका, और ये सब डिसिप्लिन रखते हैं तो किसी भी तरह का स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट हम क्रिएट कर सकते हैं अपनी फैमिली के लिए, अपने देश के लिए।
जी। अभी देहरादून से हमारे साथ रिया जी जुड़ गई हैं, उनसे जानते हैं उनका सवाल। जी रिया जी, बताइए।
Hello, good afternoon ma'am.
Good afternoon.
Ma'am actually I am towards hypothyroid side.
जी।
तो मैं ये जानना चाहती हूँ, since last six years I am suffering from thyroid and my at present my thyroid is much higher, on the higher side, it's like twelve point something.
ji. Ji.
So ma'am मेरे को बेसिकली प्रॉब्लम है due to thyroid I am overweighted
ji.
basic, तो मेरा वेट मैम डाउन नहीं जाता है। So I want to know कि like for reducing my weight what should I do?
जी, तो रिया जी को हाइपोथायरॉयड है।
Certainly, uh, she has to do something very specific uh, as far as uh, her uh, thyroid uh, profile is concerned.
ji.
आपको सबसे पहले तो एक बात ध्यान रखनी है कि हाइपोथायराइडिज्म में बेसिकली जो प्रोडक्शन ऑफ थायरॉक्सिन है और जो production of T three and T four, ये मेन हार्मोन्स होते हैं जो प्रोड्यूस होते हैं Thyroid ग्लैंड से।
जी।
यदि इनकी मात्रा आपकी कम हो गई है, जितना प्रोडक्शन होना चाहिए उससे कम हो रही है, तो निश्चित ही आपको ऊपर से Thyroid then thyroxine देने की ज़रूरत आ सकती है। और थायरॉक्सिन हम ट्रायोसिन और आयोडीन दोनों से ही मिल करके बिल्कुल आराम से बनाया जा सकता है और आर्टिफिशियल मिलता है।
जी।
लेकिन आप दवाई ले रही हैं फिर भी स्ट्रेस, मैंने कहा ना एनवायरनमेंट हमारा स्ट्रेस फ्री रहना चाहिए। उपाय नंबर वन नोट कर लिया जाए सभी लोग जिनका बेसिक जो बेसल मेटाबॉलिक रेट है, बीएमआर है, डाइजेशन कम होता है, ओवरवेट हो रहे हैं, इनके लिए बहुत कारगर चीज़ है और ख़ास तौर से हाइपोथायराइडिज्म के लिए। डियर आप भी नोट कर लो, नोट करो, दालचीनी, दालचीनी के साथ अजवाइन और अजवाइन के साथ में आपको यहाँ पे दालचीनी, अजवाइन और मेथी पाउडर, ये तीनों बराबर मात्रा में मिला करके पीस करके रख लीजिए और सुबह सुबह एक चम्मच तीनों का मिश्रण एक चम्मच गर्म पानी के साथ में लेंगे, आपकी Thyroid ग्लैंड एक्टिव हो जाएगी एंड प्रॉपर थायरॉक्सिन प्रोड्यूस करने लगेगी।
जी।
ऐसा हम अनुभव से कहते हैं।
जी, तो चलिए अगर आप भी इस नुस्खे को अपनाती हैं जो उन्होंने Doctor राखी ने सलाह दी उसको फॉलो करती हैं तो I am sure बहुत जल्दी आपकी जो हाइपोथायरॉयड की समस्या है वो दूर हो जाएगी। अभी मनीष जी हमसे जुड़ गए हैं, उनसे जानते हैं उनका सवाल। जी बताइए।
Good afternoon Shailaja ji.
Good afternoon.
Good afternoon Rakhi ji.
Very good afternoon to you.
मैं मैडम से पूछना चाहता हूँ कि कुछ पाँच छः दिनों से मेरे को ये नाभि के ऊपर खाना खाने के बाद जलन सी होती है और मेरा मोशन क्लियर होता है, कोई दिक्कत नहीं है, पर कभी कभी ऐंठन सी होती है, मोशन लूज हो जाता है, तो उसके लिए क्या करूँ?
जी। जी।
जलन भी होती है इस नाभि के ऊपर, तो उसके लिए बताइए।
सबसे पहले आप सुबह उठ कर के पानी पीना बंद कर दीजिए। जो आप पानी पीते हैं शायद वो बिल्कुल बंद कर दीजिए और एज अर्ली एज पॉसिबल जैसे ही आप उठते हैं with in half an hour और वन आवर आपको कुछ सॉलिड फूड खा लेना चाहिए, that is called as breakfast. तो you you have to break your fast as early as possible, number one. And number two, आपके लिए बहुत अच्छी दवाई मैं बता रही हूँ, नोट करिए, अविपत्तिकर चूर्ण, अविपत्तिकर चूर्ण और इसके साथ में हरीतकी चूर्ण, हरीतकी चूर्ण, अविपत्तिकर चूर्ण दोनों एक एक ग्राम की मात्रा में, शंख भस्म ये भी 500 मिलीग्राम की मात्रा में, ये तीनों मिला करके आपको खाना खाने के पहले 15 मिनट पहले ये खाना है और उसके बाद में खाना खाने के तुरंत बाद भी ये खाना है। दोनों बार ये लीजिए, यानी दो मात्रा में दो बार लेना है और ले करके देखिए आपको फ़र्क पड़ेगा।
जी, चलिए इसी के साथ राजरानी जी से बात करते हैं जो हमसे जुड़ गई हैं। क्या है उनका सवाल जानते हैं। जी बताइए। हेलो राजरानी जी, अपना सवाल पूछिए।
लगता है उनसे हमारा संपर्क नहीं हो पाया। नमिता जी से बात करते हैं। जी नमिता जी बताइए।
मैम मेरे तीन सवाल हैं मैम।
जी।
मैम एक तो आपसे मैंने पूछा था उनसे राखी मैडम से कि ऑयली चेहरे में जो दही में बेसन बताया था वो रोज लगाना है या हफ़्ते में एक बार? और दूसरा सवाल है मैम मेरा जो आगे का एक दांत से ना मैम खून जाता है। और तीसरा सवाल ये है मैम मुझे पीरियड बहुत कम आते हैं मैम मतलब कि खुल के नहीं होते बहुत कम होते हैं।
जी।
जी, आपको वो लेप जो बताया था वो रोज करना है क्योंकि वो सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं, आपको साबुन का काम कर रहा है, इसलिए रोज करना है। दूसरी बात है दांतों के लिए आप दशन संस्कार मंजन आता है उससे मंजन कर सकती हैं। और एक टैबलेट नोट करिए जो आपको बिल्कुल खानी पड़ेगी, धात्री लौह, एक गोली सुबह एक गोली शाम। और मुंह में आप जैसे स्फटिक भस्म, शुद्ध स्फटिक भस्म मार्केट में मिलती है, इसको एक पिंच डाल करके आपको उसे गरारे करने पड़ेंगे और खून भी बंद हो जाएगा और आपका खून बनना भी ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए पीरियड भी रेगुलर हो सकते हैं।
जी चलिए राखी जी, जैसे कि आज हम Thyroid की बात कर रहे हैं, अगर Thyroid के बारे में जानना चाहूँ, कितने तरह के Thyroid होते हैं और क्यों महिलाएं ही ज़्यादा इफेक्ट होती हैं इससे, क्यों उनको ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है?
Thyroid बेसिकली एक ग्लैंड है और ये ग्लैंड आपके गले में होती है, लैरिंग्स के बेस पे होती है और इसका शेप जो एप्पल के शेप के जैसे है, हाँ जी, एडम एप्पल्स वो एक ग्लैंड है, उसके उसके नीचे ही होती है ये।
जी। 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 एडम एप्पल, या जी। जी। जी।
इसमें दो लोब्स होते हैं जो इस्थमस से जुड़े होते हैं, तो ये एक बेसिकली ग्लैंड है, ठीक है।
जी।
इसमें T three T four hormone निकलते हैं जो आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म, बॉडी का ग्रोथ और आपके यहाँ तक कि कैल्सिटोनिन हार्मोन प्रोड्यूस करते हैं जो कैल्शियम की जो पूरे मेटाबॉलिज्म है उसको रेगुलेट करते हैं, राइट।
जी। जी। जी।
और इसके साथ ही तमाम और भी हार्मोन्स को प्रभावित करते हैं, जैसे कि कई बार देखा गया है कि हाइपोथायरॉयडिज्म में पीरियड लेडीज़ को इर्रेगुलर हो जाते हैं।
जी। जी।
तो ये होती है Thyroid ग्लैंड। अब इसकी बीमारियां कैसे हो सकती है? या तो मैंने बताया था over एक्टिव होगा या फिर अंडर एक्टिव हो गया या फिर कैंसर तक हो सकता है।
जी। जी।
दूसरी बात है ग्वाइटर कभी-कभी फूल जाता है, आपने देखा होगा, तो वो फूलना एक्शन से नहीं, उसके प्रोडक्शन जैसे आयोडीन कम मिलने लगे, या फिर लेडीज़ के लिए ले लिया जाए तो पोस्टपार्टम हो जो थायराइडाइटिस होता है उसमें हो जाता है।
जी। जी।
एक होशिमोटो थायराइडाइटिस डिजीज़ होती है उसमें भी ऐसा होता है, कई बार ऐसा होता है कि ये पहले तो प्रोडक्शन इनका काफ़ी हाइपर हो जाता है और फिर इमीडिएटली उनका हाइपो हो जाता है।
जी। जी। जी।
तो ये जो इरेगुलरिटीज़ हैं ये बेसिकली रीज़न भी कई होते हैं।
जी।
डाइट तो हमारी आयोडीन जैसे मैंने बता दिया कि is a very important factor और that's what हम लोग बोलते हैं सॉल्ट में आयोडीन जो मिला हुआ ही खाना चाहिए।
ji. जी। वो बहुत ज़रूरी होता है।
जी।
और जैसे कि आपने बताया कि Thyroid भी कई अलग-अलग तरह के होते हैं और बहुत सीरियस प्रॉब्लम यानी कि कैंसर तक आपको हो सकता है अगर आप अपने Thyroid को बैलेंस में नहीं रखते हैं या फिर उसका सही तरीके से इलाज नहीं कराते हैं। अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं और आपको Thyroid है तो किन बातों का आपको ध्यान में रखना चाहिए, क्या चीज़ें हैं, कौन सी ऐसी टिप्स हैं जो आपको फॉलो करने चाहिए, ये जानेंगे हम Doctor राखी मेहरा से, लेकिन इस ब्रेक के बाद। Thyroid किसी भी तरीके का हो उसमें हार्मोनल इम्बैलेंस तो ज़रूर होता है और इसकी वजह से आपको कंसीव करने में भी परेशानी हो सकती है। अगर आप Thyroid की पेशेंट हैं और आप अपनी फैमिली प्लान करना चाह रही हैं, वो उस दिशा में आगे बढ़ रही हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि कुछ बातों का आप ध्यान रखें। क्या होती हैं वो बातें, आइए जानते हैं Doctor राखी से। Doctor Rakhi मेहरा, बहुत ही शॉर्ट में, बहुत संक्षिप्त में जानना चाहूँगी, क्या वो चीज़ें होती हैं जिनका ध्यान में रखना चाहिए एक औरत को अगर वो Thyroid की पेशेंट है?
Thyroid का फंक्शन बहुत कंट्रोल करना ज़रूरी, जैसा हमने बताया कि ये तमाम दूसरे हार्मोन्स को भी अफेक्ट करता है, इसलिए बेहद ज़रूरी है कि इसको अंडर कंट्रोल रखा जाए, नहीं तो ओव्यूलेशन नहीं होगा और प्रॉपर ओव्यूलेशन के बगैर कंसेप्शन बहुत मुश्किल हो जाता है।
जी। जी, तो बहुत ज़रूरी है कि पहले अपने Thyroid को कंट्रोल में किया जाए, उसका इलाज कराया जाए और उसके बाद फैमिली प्लान की जाए।
जी। इनफर्टिलिटी का बहुत बड़ा रीज़न एक ये भी है।
जी, तो चलिए मोनिका जी से बात करते हैं, उनका क्या सवाल है जानते हैं। जी मोनिका जी बताइए।
गुड आफ्टरनून Doctor साहब।
Good afternoon.
Very good afternoon.
Doctor doctor मुझे लास्ट ईयर Thyroid था 117 था हाइपो में और मैं टी फोर भी थोड़ा नॉर्मल से कम था, लेकिन जनवरी में टेस्ट कराया नॉर्मल दो आ गया। अभी वापस टेस्ट कराया तीन महीने बाद वापस हंड्रेड चला गया, तो इतना इम्बैलेंस क्यों है? और मेरे बाल बहुत ज़्यादा ही झड़ रहे हैं, आगे से पूरा सिर ऑलमोस्ट बॉल्ड हो गया है, तो मैं क्या करूँ?
जी।
देखिए, सबसे पहले तो रात की नींद सात से आठ घंटे तक की बेहद ज़रूरी है। दूसरी दवाई ज़रूरी है, नोट करिएगा, आपको दवाई की बेहद ज़रूरत है। ब्राह्मी घनवटी दो गोली रात में सोने के पहले गर्म दूध के साथ में लेनी पड़ेगी, ब्राह्मी घनवटी। और दूसरी बात आप नोट करिए, जो आपको लेना होगा वो है त्रिफला गुगलू। त्रिफला गुगलू की दो गोली सुबह, दोपहर और शाम तीन बार आपको ये लेनी होगी, आपको ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। दूसरी बात, एक मैं उपाय नंबर दो भी बताई देती हूँ। तमाम लोग जिनका बेसल मेटाबॉलिक रेट कम है या फिर Thyroid की किसी भी समस्या से जूझ रहे हैं, उनके लिए गुड़ और हरड़ का पाउडर, हरड़ का पाउडर यदि घर में ही ला करके भून करके पीस करके बना लिया जाए तो एक चम्मच पाउडर के साथ में थोड़ा गुड़ मिला करके और यदि गर्म पानी के साथ में खाते हैं तो बहुत हद तक कंट्रोल होता है।
जी, तो ये भी एक तरीका हो सकता है अपने Thyroid को कंट्रोल में करने का।
बिल्कुल।
जी, बीना जी से बात करते हैं, उनका क्या सवाल है? जी बीना जी बताइए।
जी good afternoon ma'am.
Good afternoon.
जी मैं मम्मी के बारे में सवाल करना था पैंसठ साल की एज है उनकी और उनको आर्थराइटिस की प्रॉब्लम है।
जी।
तो पैरों में बहुत ज़्यादा सूजन रहती है और जॉइंट्स में बहुत पेन रहता है और फेस पे हाथों में भी स्वेलिंग रहती है लेकिन पैरों में बहुत ज़्यादा रहती है चल भी नहीं मिलता है उन्हें।
जी।
घुटनों में और ये नीचे जोड़ों में बहुत दर्द रहता है बहुत परेशान है प्लीज़ कोई ऐसी दवाई बता दीजिए जैसे जल्दी आराम मिल जाए।
देखिए जादुई मंत्र फूंक देते हैं <laughs> लेकिन दवाई तो खानी पड़ेगी।
बिल्कुल।
नोट करिएगा, अश्वगंधा पाउडर, गोदंती भस्म। अश्वगंधा पाउडर दो ग्राम, गोदंती भस्म 500 ग्राम, ये दोनों को शुंठी एक आता है, शुंठी पाउडर नोट कर लिया करिए प्लीज़। आयुर्वेद की दवाइयाँ संस्कृत में लिखी हुई हैं इसलिए थोड़ा डिफ़िकल्टी होती है। शुंठी का पाउडर ये 500 मिलीग्राम, ये तीनों पाउडर को मिला करके सुबह शाम देंगे, ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। लेकिन महानारायण तेल की मालिश करना ना भूलें और उसके साथ में गरम सेक। सेक करने के तरीके, मालिश करने के तरीके मैं बीच-बीच में बताती रहती हूँ, उसका ध्यान रखें और हमें ज़रूर कॉल बैक करके बताएं।
बिल्कुल, और मैं भी उम्मीद करती हूँ कि Doctor राखी की ये दवाइयाँ बिल्कुल जादुई मंत्र की तरह काम करें और आपकी मदर को बहुत जल्दी रिलीफ मिले। Doctor राखी, जैसे कि Thyroid की बात की, हाइपर आपने बताया हाइपर होता है, हाइपोथायरॉयड होता है, कैंसर को कैसे लीड कर सकता है? क्या हमारी डाइट, हमारी लाइफस्टाइल एक बड़ी वजह बन जाती है Thyroid की?
बिल्कुल, लाइफस्टाइल जो सबसे बड़ी कारण हमारे हार्मोनल डिसबैलेंस के लिए ज़रूरी समझे जाते हैं, वो बहुत ज़रूरी है कि लेस एक्सरसाइज, आप बिल्कुल एक्सरसाइज करना, खाने पीने में कोई कमी नहीं है और एक्सरसाइज बिल्कुल होती नहीं है, तो हार्मोन्स जो एक्टिव हैं उनके लिए जो फ्यूल लग रहा है, जो डाइजेशन हो रहा है, तो इंटरनल ऑर्गन की मसाज किस तरह से हो, इसीलिए कहते हैं ना योग को अपनाइए।
जी।
तो इसीलिए कहा जाता है कि कपालभाति, प्राणायाम, सुबह उठना, ब्रह्म मुहूर्त में उठना, समय पे खाना खाना, दिन में नहीं सोना, रात में प्रॉपर सोना, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बिल्कुल करनी पड़ेगी।
जी।
और हाँ, दो पैरों का इस्तेमाल, जितने भी हाइपरथायराइडिज्म या फिर हाइपर इवन यदि पेशेंट्स हैं और अपने दो पैरों का इस्तेमाल यानी सुबह शाम की वॉक करते हैं, उनको फ़ायदा ज़रूर होगा।
जी। जी। जी, तो चलिए आप अपनी डाइट और अपनी लाइफस्टाइल में कुछ बदलाव करके भी अपनी इस समस्या से बहुत हद तक छुटकारा पा सकते हैं। अभी निर्मल जी हमसे जुड़ गए हैं, उनसे जानते हैं उनका सवाल। जी निर्मल जी बताइए।
हाँ मेरे को ना खाना खाने में जो खाना गले में अटकता है खाना जो है वो गले में अटकता है और थूक निगलने में मुश्किल होती है लेकिन अब तो सलाइवा ही नहीं बनता।
जी। जी।
और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है कि रात को उठ के सांस घुटता है, जैसे वो चीज़ चिपक गई, बंद हो गया गला मेरा।
जी।
और मैं उठ के चीखती हूँ कि फिर एकदम थोड़ी सी आवाज़ निकलती है, ऐसे मतलब आवाज़ में कहीं खराबी नहीं आई है, लेकिन ये कि गले में कोई भी चीज़ निकलती है तो लगता है अभी यहीं अटकी हुई है।
जी। जी, सलाइवा फॉर्मेशन बहुत कम हो गया है।
अ, नहीं, गले में अटकना ये एक बार आप ज़रूर दिखा लीजिए कि कहीं आ, कोई ख़ास प्रॉब्लम तो नहीं आ गई। एक बार आप ज़रूर चेकअप कराइए, फिज़िकली एग्जामिनेशन बहुत ज़रूरी है, वजह क्या है जानना। बनिस्बत इसके कि दवाई ऐसे ले लीजिए, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ, आप शहद शहद को एक चम्मच लेकर के एक गिलास गर्म पानी में डाल करके यदि पीती हैं तो आपकी आवाज़ खुलेगी और गला भी जो लग रहा है ना कि खाना अटक रहा है वो नहीं होगा, लेकिन दिखाना मत भूलें।
तो आप सभी से करते हैं मुलाकात इस ब्रेक के बाद। आज कॉल फॉर केयर में हमारे साथ हैं Doctor Rakhi Mehra और हम बात कर रहे हैं Thyroid की समस्या के बारे में। किसी भी तरह का Thyroid हो, हाइपर या हाइपो, आपके अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस होने लगता है और बहुत सारी परेशानियां इस चीज़ से आगे बढ़ जाती हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको पता चलता है आपको Thyroid की समस्या है तो समय रहते ही अपनी जांच कराएं और प्रॉपर मेडिकेशन भी ज़रूर लें। अभी वक्त हो गया है कि हम Doctor Rakhi Mehra से पूछें आपके भेजे गए एसएमएस के जवाब। तो Doctor राखी, मैं शामिल करना चाहूँगी कुछ एसएमएस हमारे प्रोग्राम में।
जी।
सबसे पहले एसएमएस है हमारे पास मोहन कुमार जी का दिल्ली से, जो ये बताते हैं कि उन्हें पाँच साल से पीलिया है और बिलीरुबिन उनका 2.5 से ज़्यादा नहीं होता, क्या कर सकते हैं वो?
आ, आपको कांस्टेंट यदि पीलिया है तो एक बार आप हेपेटाइटिस के भी आ, टेस्ट है, ऑस्ट्रेलियन एजेंट वगैरह टेस्ट करा लें कम्प्लीटली। गिब्स सिंड्रोम है या क्या है एग्जैक्टली डायग्नोसिस होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात है hepatoprotective lots of medicine Ayurveda में अवेलेबल है, वो लीजिए, ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। और ख़ास तौर से आपको अनार का रस ज़रूर पीना चाहिए हाइपोथायरॉयडिज्म के केसेस के लिए भी।
जी।
अनार और सेंधा नमक ये दोनों मिला करके ये दिखाएं तो रामबाण औषध हो सकती है।
जी, चलिए वसीला जी हुसैन, वसीला हुसैन जी का हमारे पास एसएमएस है बिहार से, जो बताती हैं कि उनको प्रॉपर उनका डाइजेशन नहीं है, ग्रेड वन लिवर है और साथ ही में एज उनकी 43 है, बहुत ज़्यादा गैस फॉर्मेशन होता है, स्मॉल पॉलिप 3.7 mm इसकी भी फॉर्मेशन है।
आ, आपके लिए जो सबसे अच्छी दवाई रहेगी गुड़ हरीतकी। गुड़ हरीतकी एक दवाई मिलती है, वो एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम गर्म पानी के साथ में आपके लिए लेना बेहद बेहतर रहेगा। और साथ ही आप नोट करिए लहसुन, लहसुन को के रस को एक चम्मच और उसमें सेंधा नमक मिला करके यदि आप खाते हैं तो आपको ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। और मैं एक बात बता दूं, ये टिप हमारे सारे Thyroid प्रॉब्लम के लिए भी है कि लहसुन और सेंधा नमक यदि खाते हैं तो काफ़ी हद तक हमें अपने बी एम आर को रेगुलेट करने में सहायता मिलती है।
जी, राखी जी, अगला एसएमएस हमारे एक और व्यूअर का है जिनके बेटे को टीबी है, साथ ही में उन्हें नी प्रॉब्लम भी है और पेट, जो उनके प्लेटलेट हैं वो बहुत ही कम है।
टीबी कहाँ का है नहीं बताया इन्होंने।
ये इस तरह मेंशन नहीं किया गया।
आ, थोड़े से रैंडम आप बता रहे हो, टीबी कहाँ का है? टीबी यदि है तो एटीटी यानी एंटी ट्यूबरकुलर ट्रीटमेंट आपको लेना बेहद ज़रूरी है। Doctor के मशवरे के हिसाब से आप निकटतम किसी भी सरकारी चिकित्सालय में जाकर के दिखा सकते हो और सरकार आजकल फ्री ऑफ कॉस्ट ऐसी दवाइयाँ भी देती हैं, आप ट्रीटमेंट कराएँ। और नी की प्रॉब्लम, यदि नी में ही टीबी है तो भी आपको ट्रीटमेंट वो लेना पड़ेगा। साथ ही आप नोट करिए, एक सेंधवादी तेल, सेंधवादी तेल आता है, उससे नी की मालिश की जा सकती है और सेक किया जा सकता है। साथ ही दवाई नोट करें, आरोग्यवर्धिनी वटी, एक गोली सुबह एक गोली शाम।
जी, अगला एसएमएस हमारे पास साक्षी जी का है जो ये बताती हैं कि उनके गले में बहुत दर्द होता है, 14 साल इनकी उम्र है और जब भी वो पढ़ती हैं तो गले के लेफ्ट साइड में बहुत दर्द होता है, क्या वो कर सकती हैं?
पढ़ने से गले यानी बोल बोल के पढ़ रही हूँ या लैरिंग्स में है, फेरिंग्स में है, कहाँ एपिग्लॉट, कहाँ पे दर्द हो रहा है ज़रूर देख लें।
जी।
और यदि ऐसा है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि गॉइटर फॉर्म हो रहा हो या फिर आयोडीन की डेफिशिएंसी, एक बार डायग्नोसिस करना बेहद ज़रूरी है। तब तक एक गोली नोट करें, कांचनार गुगलू, एक गोली सुबह एक गोली शाम लेना शुरू कर दें।
जी, आखिरी एसएमएस में शामिल करना चाहूँगी रोहित गौतम जी का, जिनकी उम्र 16 साल है और बताते हैं कि उनकी आंखों के नीचे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग रहती है, साथ ही में वो अपनी हाइट भी बढ़ाना चाहते हैं। अभी उनकी हाइट 5.8 है।
हाइट बढ़ाने के लिए तो हाइट तो बढ़ेगी, आप कैल्शियम डाइट में लेना, दूध और दूध के प्रोडक्ट ज़रूर लेना शुरू कर दें। मैं सभी को बता दूं, यदि स्ट्रेस फ्री लाइफ रहनी है या Thyroid की प्रॉब्लम भी नहीं करनी है और हाइट भी बढ़ानी है और अपनी बॉडी सेल्स भी मजबूत रखने, मसल्स भी रखने, सुबह आपको दही खाना है, दोपहर में छाछ पीना और रात में गर्म दूध पीना कभी ना भूलें।
जी।
ज़रूर सब चीज़ अच्छा होता जाएगा। और दूसरा, इन्होंने कुछ के कोई आंखों के नीचे स्वेलिंग है, उसके लिए यूरिन टेस्ट और केएफटी किडनी फंक्शन टेस्ट ज़रूर एक बार करा लें, फिर हमें कॉल बैक करें।
इनकी आंखों के नीचे स्वेलिंग रहती है। जी, आखिर में राखी जी बहुत ही संक्षिप्त में, क्योंकि वक्त हमारे पास बहुत कम है, जानना चाहूंगी आपका वो रामबाण टिप जो सभी Thyroid पेशेंट्स को फॉलो करना चाहिए।
<laughs> बिल्कुल, और इसके लिए बहुत अच्छी बात है कि जब एनवायरनमेंट होता है तो जहाँ खुशी होती है, जहाँ आ, अपनी आत्मिक खुशी होती है, ये कहते हैं ना कि व्यक्तिगत खुशी या व्यक्तिगत प्रसन्नता एक सामाजिक प्रसन्नता बनाती है और यही सामाजिक प्रसन्नता हमारा देश बनाती है। तो यदि खुशहाल जगत और खुशहाल जीवन देखना है तो अपने में सेल्फ डिसिप्लिन लाना बेहद ज़रूरी है कि दूसरों को सुधारने से पहले खुद सुधर जाइए।
जी।
और एक बढ़िया सा टिप जो मैं हमेशा दे रही हूँ, घर में जाइए, किचन की तरफ देखिए, मसालों की तरफ देखिए, कौन सा मसाला किसमें लगता है।
जी। जी।
लेकिन अदरक का रस और नींबू का रस यदि सेंधा नमक के साथ में ले लिया जाए तो भूख भी बढ़ेगी, समय से खाना पचेगा भी और मोशन भी समय से होगा, यानी कि कम से कम जीआईटी का स्ट्रेस तो नहीं होगा।
जी। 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 जी, चलिए राखी जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आपने हमारी और अ, व्यूअर्स की इतनी सारी समस्याओं का समाधान बताया। Thank you so very much.
ओम नमो धन्वंतराय।